नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए रिवाइज काउंसलिंग शेड्यूल जो है शिक्षा विभाग के द्वारा जारी कर दिया गया है। आप देख रहे हैं कि बिहार सरकार शिक्षा विभाग अधिसूचना बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 यथा संशोधित एवं बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 यथा संशोधित में निहित प्रावधानों के आलोक में वर्ष 2019 में प्रारंभ किए गए नियुक्ति की कार्रवाई संबंधित प्रथम चक्र विभागीय अधिसूचना संख्या 621 दिनांक तीन सात दो हज़ार इक्कीस में निहित निर्देश के अनुरूप संबंधित नियोजन इकाई द्वारा पूर्ण की जा चुकी है। दूसरा है विभागीय अधिसूचना संख्या पाँच सौ चौरानवे दिनांक तेईस छः दो हज़ार इक्कीस के द्वारा उक्त नियोजन की प्रक्रिया अंतर्गत द्वितीय चक्र की कार्रवाई से संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश एवं नियोजन संबंधित गतिविधि का निर्धारित निर्धारण किया गया है। इसके आधार पर निम्नांकित गतिविधि पूर्व से निर्धारित है जो निम्नवत है। आप देख सकते हैं कि नियोजन इकाई नगर निकाय का काउंसलिंग जो है वो दो आठ दो हज़ार इक्कीस को, प्रखंड नियोजन इकाई का चार आठ दो हज़ार इक्कीस को और पंचायत नियोजन इकाई का नौ आठ दो हज़ार इक्कीस को। तीसरा है कि वर्ष 2019 में प्रारंभ किए गए नियुक्ति की कार्रवाई संबंधित प्रथम चक्र के उपरांत इसके समीक्षा के आधार पर सामाजिक विज्ञान में अभ्यर्थियों की अत्यधिक संख्या एवं कोविड 19 के प्रोटोकॉल के दृष्टि पथ कंडिका दो में अंकित काउंसलिंग की तिथि एवं काउंसलिंग संबंधित गतिविधि को निम्न रूपेण संशोधित किया जाता है। आप देख सकते हैं साथियों कि यहाँ पर क्रम संख्या है नगर निकाय का दो आठ दो हज़ार इक्कीस, जिला मुख्यालय सामाजिक विज्ञान विषय में वर्ग छः से आठ के लिए होगा। देखिए उसके बाद चार आठ दो हज़ार इक्कीस जिला मुख्यालय गणित विज्ञान एवं भाषा विषय में वर्ग छः से आठ के लिए होगा। वहीं पर पाँच जिला मुख्यालय में वर्ग वन टू फाइव के लिए होगा। वहीं पर प्रखंड नियोजन इकाई के लिए देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है सात आठ दो हज़ार इक्कीस जिला मुख्यालय सामाजिक विज्ञान विषय में वर्ग छः से आठ के लिए काउंसलिंग होगा। पहले सामाजिक विज्ञान की काउंसलिंग करवाई जा रही है। वहीं पर नौ आठ दो हज़ार इक्कीस को जिला मुख्यालय गणित विज्ञान एवं भाषा विषय वर्ग छः से आठ के लिए काउंसलिंग होगा। वहीं पर तीसरा देखिए पंचायत का होगा तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस प्रखंड मुख्यालय वर्ग एक से पाँच के लिए। देखिए साथियों यहाँ पर बदलाव किया गया है, सामाजिक विज्ञान का सबसे पहले काउंसलिंग करवाया जा रहा है।
चौथा है कि विभागीय अधिसूचना संख्या पाँच सौ चौरानवे दिनांक तेईस छः दो हज़ार इक्कीस के द्वारा नियुक्ति संबंधित निर्धारित प्रक्रिया अंतर्गत अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन निर्धारित समय सीमा में जिन नियोजन इकाई के द्वारा किया जा चुका है, वो नियोजन इकाई के द्वारा ही उक्त तिथि पर काउंसलिंग की कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही प्रथम चक्र के काउंसलिंग में जिन नियोजन इकाइयों के काउंसलिंग की प्रक्रिया नहीं हो पाई अथवा चयन सूची में गड़बड़ी पाए जाने पर काउंसलिंग की प्रक्रिया स्थगित रद्द करने की अनुशंसा की गई है। उन नियोजन इकाइयों में अंतिम मेधा सूची की उपलब्धता रहने पर उपरोक्त समय तालिका के अनुरूप या अनुसार काउंसलिंग की कार्रवाई की जाएगी। जहां अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन नहीं हुआ है अथवा अन्य कोई कठिनाई हो, वैसे नियोजन इकाई के लिए तृतीय चक्र में काउंसलिंग की तिथि निर्धारित की जाएगी। पांचवा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित डीएलएड ओल्ड परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए मूल अंक पत्र लाना पर्याप्त होगा। विभागीय अधिसूचना संख्या 621 दिनांक तीन सात दो हज़ार इक्कीस में उक्त के अतिरिक्त सभी प्रावधान यथावत रहेंगे। जैसे सर्टिफिकेट वगैरह जो भी पहले प्राथमिक शिक्षा निदेशक या शिक्षा विभाग के द्वारा कहा गया था वैसे के वैसे ही रहेगा। आप लोग बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ में। पल पल के अपडेट आप सभी को देता हूँ। यहाँ पर काउंसलिंग की जो न्यू शेड्यूल है आप सभी को दे दिया गया है, आप लोग अब तैयारी कर लीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। साथियों अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद साथियों।
सब्सक्राइब कीजिए all TET taiyari को, दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारा वीडियो आपको सबसे पहले मिले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी उसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।